नमस्कोर स्वागत है आपका और मैं हूँ आपके साथ लता बड़ी ख़वर आपको बता रहे जहां योगी सरकार के खिलाफ वैक्सीन के नाम पर राजिती करने वालों को लगा बड़ा छटका क्योंकि अब एक बार फिर से सरवादिक टेस्ट के साथ वैक्सीनेशन करने में नमबर वन बना है उत्तरप्रदेश जहां मरवास को पच्छारते हुए उत्तरप्रदेश ने एक बार फिर से नया मुकाम हासिल किया है क्योंकि अब तक आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश में 3 करोड से ज्यादा लोगों का वैक्सिनेट किया गया है और इसके अलावा एक दिन के अगर बात की जाये तो 10 लाख लोगों का वैक्सिनेशन उत्तर प्रदेश में किया जा रहा है तो वहीं आपको बता दें इसके अलावा यूपी में ब्लॉक प्रमुक के चुनाओं में भी साफ़तों पर बीजेपी का दबदबा दिखा है क्योंकि जिस तरीके से लगतार इस कोरोना के दौर पर कोविट वाक्सीन से लेकर कोरोना के नाम पर तमाम तरह की राजनिती करते वी पक्षिनेता दिखाई पर रहे थे लेकिन आपको बताते चले कि उन तमाम पक्षिनेताओं के मुँपर करारा जवाब लगा है क्योंकि एक बार फिर से उत्तर प्रदेश ने महरवास्ट को पचाड़ते हुए एक नया मुकाम हासिल कर लिया है जिसमें सबसे ज्यादा जाज और वाक्सनेट करने वाला प्रदेश उत्तर प्रदेश बन गया है जिहां और इसी कड़ी में अब तक उत्तर प्रदेश में तीन करोड अठावन लाग से ज्यादा लोगों को वाक्सनेट किया गया है और यही बड़ी बज़ो है कि एक बार फिर से सरवादिक टेश करने के साथ ही वाक्सनेशन में देश में उत्तर प्रदेश सबसे पहला प्रदेश और नमबर बन पर आतवा दिखाई दिया है जिहां आपको बताते चलें कि एक दिन में दस लाग से ज्यादा को लोगों को वाक्सन लगाई जा रही है और इसी कड़ी में हाला कि 31 अगस तक 10 करोड लोगों को वाक्सनेट करने का लक्ष रखा गया था लेकिन जिस तरीके से एक दिन में 10 लाग लोगों को वाक्सीन लगाई जार ये साफ़तवा पर कहा जा सकता है कि वाकई दुगनी और तिगनी तेजी के साथ उतर प्रदेश में योगी सरकार के आदेशों का पालन किया जा रहा है और यही बड़ी बज़ो है कि लगतार अब विपाक्षी के होश उड़ते दिखाई पड़ रहे हैं योकि जिस तरीके से लगतार विपाक्षी के तमाम नेता आगामी विधान सभा चुनाओं को ध्यान में रखते हुए और से जूटी और बेबुनियादी राजिती करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं इसे बीच में जिस तरीके से एक के बात एक योगी सरकार का डंका देशी नहीं बलकि दुनिया में मी बचतावा दिखाई पल रहा है ये बड़ी बज़ो है कि लगतार अब तमाम पाक्षी नेताओं की घबराहत बढ़ गई है और ये साफ़ता पर कहना लाजबी होगा कि अब योगी सरकार के कामों को देखत हुए एक बार फिर से आगामी उत्तरप्रदेश के चनाओं में साफ़ता पर योगी सरकार का डंका बजने वाला है जिहां और इसी कड़ी में आपको बताते चले कि अब तक अगर हम जाच की बात करें उत्तरप्रदेश में तो उत्तरप्रदेश अब तक 6 करोर से ज्यादा कोरोना की जाच करने वाला भी पहला रवाज़ बन चुका है जिसमें अगर पिसले 24 गंटों की बात की जाए तो 2,69,174 से ज्यादा कोविड सेंपल की जाच उत्तरप्रदेश में की गई है जिसने साफ़ता पर महरवाज से लेकर दिली तक को पच्छार दिया है और यही ब बनाए रखने के लिए योगी सरकार की ओर से भी एग्रेसिव टेस्टिंग और वाक्सनेशन के निर्देश अधिकारी को दिये गए है और इसे कड़ी में अधिकारी दुगनी तेजी के साथ उत्तरप्रदेश में लोगों को वाक्सनेट करने का काम कर रहे हैं तो वहीं असपास वाक्सन लगाई गई है जो कि अगर उत्तरप्रदेश के लिहाद से देखा जाए तो दो लाग से ज्यादा का फरक महरवास जो उत्तरप्रदेश में साथतर पर दिखाई पड़ रहा है और यहीं बड़ी वज़ो है कि योगी सरकार के काम को लगता है सरहा जा रहा है क्योंकि महराश में किसदरिके से लोगों के जिन्दगी के साथ खिलवार किया जा रहा है हम सबको पता है वक्सीन से लेकर तमाम दुनियादी सुविधाओं से लेकर किस तरिके महाविकास अगाड़ी सरकार सिर्फ और सिर्फ धान दिलिखाई पर रहे ही बड़ी वज़ है क्योंकि जिस तरीके से लगतार अलग-अलग राज्यों में हम ये देख रहे थे फिर चाहे वो पंजाब हो फिर चाहे वो राज्यस्थान हो कि तरीके से लगतार लोगों को लगाने वाली वैक्सिन को दस्ट बीड में फेका जा रहा था गड़ों में गाड़ा जा रहा था साफतार पर काम्याब हुई है लेकिन आपको बताते चले कि जिस तेजी के साथ योगी सरकार वाक्सिन लगाने का काम कर रही है इसी कड़ी में अब जो ऐसे लोग जो वाक्सिन लगाने में असमर्त हैं दिव्यांग हैं जा स्वास्ति के कारण वो वाक्सिन सेंटर पर नहीं पहुँच पा रहे हैं तो उनके लिए भी योगी सरकार की ओर से डोर टू डोर वैक्सिनेशन का शुभारम किया जाएगा जिसको लेकर स्वास्वभाग की ओर से तमाम तरह की तैयारियां कर ले गई हैं जिसको देखते हुए साफतर पर ये कहा जो सकता है कि योगी सरकार का ध्यान इससे में सिर्फ और सिर्फ लोगों को कोरोना से निजाद दिलाने में हैं जबकि दूसरी तमाम विपक्षिया पार्टी किस तरीके से कोरोना के नाम पर किस तरीके से अविवस्थाओं के नाम पर किस तरीके से कानून विवस्था के नाम पर योगी सरकार को घेर प गया है जिसमें तीन करोड से ज्यादा लोगों को वैक्सिनेट किया गया है जिहां और यहीं बड़ी बज़ो है कि अब लगतार पक्षी नेता बोखलाते हुए और घबराते हुए दिखाई पर रहे हैं हाला कि आपको बता दें कि विपक्षों की बोखलाहट का कारण एक और है क्योंकि जिस तरीके से अभी हाली में उत्तर प्रदेश में जला पंच्वायत अधक्ष के चुनाव हुए थे जिस तरीके से बीजेपी ने किस तरीके से अपना परचम लराती है ता हम सब ने देखा था और इसी कड़ी में अगर हम बार अभी हाली में जो चल रहे हैं ब बड़े चुनाव के लिए बड़ा चेरा और यही दरसल बड़ी वज़ा है कि लगतार अखलेश यादाव से लेकर राहूल गांदी तमाम तरह की बयान बाजे कर रहे हैं हालकि चुनाव में प्रदशन की बात करें तो फिर चाहें वह विदानसभा चुनाव पिसले बार का हो या फिर अभी हाल ही में जो विदानसभा चुनाव के सेमी फाइनल जिसे कहते हैं वो जला पंचाद अदर्श का चुनाव हो उसमें पिस तरीके से सपाव पार्टी ने मूह की खाई हम सब ने देखा था और इसी कड़ी में अब जिस तरीके से ब्लॉक प्रमुक के चुन पर्टियाशी जीते गए हैं जी हाँ अगर हम बात करें समाजवादी पार्टी की तो मास्तर 17 समाजवादी पार्टी के नेता निर्विरो झापर हाला की चुने गए हैं जिसको देखते वें आप साफ़कार पर ये समढ़ सकते हैं कि एकलेश यादों के पास ना ही तो नही काम किया है और ना ही उनके पास कोई बड़ा चेरा है जिसे वो गाउं गाउं तक लोगों तक ले जाए और जिसे वो लगतार वदाज्य के विधान सवाचुनाओं में भी लोगों के साब ने खड़ा कर पाए ऐसा कोई भी जन प्रतिनीदी सपा समाजवादी पार्टी के पा अब लोग प्रमुक के चुनाओं ने भी इस पश्ट कर दिया है कि आगामी विधान सवाचुनाओं सर्फ और सर्फ बिजेपी का है फर इसमें तमाम पार्टियां चाहें जितना भी एड़ी चोटी का जोर लगा ले उनको इसके बिलकुल भी परणाम नहीं मिलने वाले हैं राहूल गांधी को नकारते वे दिखाई पड़ रहे हैं लेकिन बावजुद इसे समझने के ये तमाम पाक्षी नेता सिर्फ और सिर्फ योगी और बोधी सरकार को धुमिल करने का काम कर रहे हैं लेकिन इसका खामियाजा सौफ तर पर आने वाले 2022 के चुनाओं में इन तम अपने आप में दिखाता है कि क्या विसा तमाम इपक्षी पार्टी नेता मिछाने की कोशिश कर रहे हैं और धरातल पर जनता किसे समर्थन देती वी दिखाई पर रहे हैं जिहां और यहीं बड़ी वज़ा है दरसल कि इस जनता के प्यार को देखते हुए भी जनता के इसन कि कैसे लखीमपुर में आप सोचिए कि एक समाजबादी महिला की जो प्रत्याशी थी कि इस तरीके से बीज़ेपी को बदनाम करने के लिए उसने स्वादिश रची थी हाला कि इसका खुलाशा अब साफकर पर यह हो चुका है कि सिर्फ और सिर्फ बीज़ेपी को बदनाम करने के लिए निर्दली प्रत्याशी के समर्थकों ने ही उस पर हमला किया था लेकिन आप यह देखे कि किस तरीके से योगी सरकार ने एक्शन मोट में आते हुए बिना किसी पार्टी को देखे बिना किसी नेता के चेहरे को देखे तुरंत इस पर ततकार प्रभाव से कार पराते हुए नजर आ रहे हैं फिलाल इस पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा साथी साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले